इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 2 अप्रैल तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज का सेशन बैंकिंग या फिर इकोनॉमी की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर आप हमारे इन Current Affairs की डेली पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारी वन ईयर की मेंबरशिप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको वीकली पीडीएफ मिलेगी, मंथली पीडीएफ मिलेगी और डेली पीडीएफ भी अब अप्रैल महीने से आपको मिल रही है। तो इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। और इस मेंबरशिप पाने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हाल ही में केंद्र सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के चार बैंकों यानी पब्लिक सेक्टर बैंक्स में कितनी पूंजी डाली है, यानी कितनी पूंजी, कितनी कैपिटल इन्फ्यूज़ की है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए। तो देखिए, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में अड़तालीस सौ करोड़ रुपए डाले हैं और इंडियन ओवरसीज़ बैंक में इकतालीस सौ, बैंक ऑफ इंडिया में तीन हज़ार करोड़ रुपए और यूको बैंक में छब्बीस सौ करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट ने इन्फ्यूज़ किए हैं। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है 2021-22 के लिए टारगेट किया है कि बीस हज़ार करोड़ रुपए हम जो है इन बैंक्स में डालेंगे। किन बैंक्स में? वो बैंक जो कि आरबीआई के पीसीए फ्रेमवर्क यानी प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन इस फ्रेमवर्क के तहत आते हैं। तो अब ये पूंजी डाले जाने से इन बैंकों को जो आरबीआई का पीसीए फ्रेमवर्क है इससे बाहर आने में मदद मिलेगी और ये पूंजी बिना ब्याज वाले बॉन्ड यानी रिकैपिटलाइजेशन बॉन्ड के जरिए डाली गई है। तो फ्रेंड देखिए, इन तीनों को मिलाकर तो चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए हुए। साथ ही इससे पहले गवर्नमेंट ने पंजाब एंड सिंध बैंक में पचपन सौ करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ किए थे। तो टोटल मिलाकर दो बीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर गवर्नमेंट ने इन्फ्यूज़ कर दिए हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए, इंडियन ओवरसीज़ बैंक इसके एमडी एंड सीईओ हैं पार्थ प्रतिम सेन गुप्ता, हेडक्वार्टर्स है चेन्नई में। बैंक ऑफ इंडिया इसके एमडी एंड सीईओ हैं अतनु कुमार दास और हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के एमडी एंड सीईओ हैं मातम वेंकटा राव और हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। साथ ही यूको बैंक इसके एमडी एंड सीईओ हैं अतुल कुमार गोयल और हेडक्वार्टर्स है कोलकाता में। तो इन चारों बैंकों में जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल ही में कैपिटल इन्फ्यूज़ की है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी both B and C, Australia और न्यूजीलैंड दोनों ही फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेंगे। जहां इस विश्व कप का जो पहला मैच है ये ऑकलैंड न्यूजीलैंड में खेला जाएगा, वहीं जो फाइनल है ये ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में खेला जाएगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 2022 फीफा मेंस वर्ल्ड कप ये कतर में होगा।
और अगर हम फीफा की बात करें तो फीफा यानी international federation of association football, इसका हेडक्वार्टर्स ज्यूरिक स्विट्ज़रलैंड में है और इसके जो प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है जियानी इन्फेंटिनो। साथ ही फ्रेंड्स, ये जो वीमेंस वर्ल्ड कप है ये नाइन सिटीज़ में खेला जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2019 के लिए प्रतिष्ठित इक्यावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए रजनीकांत। तो फ्रेंड्स, ये इक्यावनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार हैं जो 2019 के लिए दिए जा रहे हैं। तो information and broadcasting minister Prakash Javadekar ने अनाउंस किया है कि रजनीकांत को इस सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। साथ ही आपको ये भी बता दें कि जो रजनीकांत हैं, इनकी जो सबसे पहली मूवी थी ये थी अपूर्वा रागंगल। ठीक है, कभी-कभी इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो कोई भी चीज़ हमें मिस नहीं करनी है। अगर आएगी एग्जाम में तो ठीक है, नहीं आएगी तो कोई बात नहीं, इस ये तो पढ़ने में कोई बुराई नहीं है। ठीक है, अच्छा अब बात करते हैं दादा साहब फाल्के अवार्ड की। तो 1969 यानी उन्नीस सौ उनहत्तर में इनको जो है इंस्टीट्यूट किया गया था। इन पुरस्कारों को किसके द्वारा दिया जाता है? डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स के द्वारा दिया जाता है, जो कि ministry of information and broadcasting के तहत एक ऑर्गेनाइजेशन है। साथ ही ये जो अवार्ड दिए गए हैं तो इसके लिए कोई कमेटी भी बैठी होगी, तो उसमें पाँच मेंबर रहे, आशा भोसले और सुभाष घई, मोहनलाल, शंकर महादेवन और विश्वजीत चटर्जी। यहाँ से भी फ्रेंड्स क्वेश्चन बन जाता है, इसलिए आप इन सभी नाम को भी याद रखिएगा। साथ ही आपको बता दें कि 2018 में लास्ट बार ये अमिताभ बच्चन को दिया गया था। निम्नलिखित में से किस डीआरडीओ प्रयोगशाला यानी लेबोरेटरी ने भारतीय सेना के लिए एक हल्के बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित किए हैं? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा option D, defence materials and stores research and development establishment. तो फ्रेंड्स ये जो है आपका D M S R D E जो मैंने आपको लैब बताई है, ये डी आर डी ओ की लैब है और इसका हेडक्वार्टर्स कानपुर में है। तो इसने light weight bullet proof jacket बनाए हैं इंडियन आर्मी के लिए। डी आर डी ओ की बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठावन में इसका गठन हुआ था। चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी और 50 से भी ज़्यादा डी आर डी ओ की लेबोरेटरीज हैं पूरे भारत में। और इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम, strength origin is in knowledge. अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित यानी रिवाइव करने के लिए केंद्र सरकार 2021-22 की पहली छमाही में कितनी राशि उधार लेगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी 7.24 लाख करोड़ रुपीस। तो देखिए फ्रेंड्स, जो अब हमारा जो ये 2021-22 का जो फिस्कल ईयर है, तो इसमें जो गवर्नमेंट ने कहा है कि जो पहला हमारा जो ये क्वार्टर रहने वाला है, हाफ क्वार्टर, इसमें 7.24 लाख करोड़ रुपए की हम बोरोइंग करेंगे, यानी जो है उधार लेंगे। अच्छा, अब इसमें ये कहा है कि according to the budget for 2021-22 the government's gross borrowing was estimated at rupees 12.05 lakh crore rupees. देखिए, एक तो होता है नेट बोरोइंग, ठीक है, नेट बोरोइंग मतलब जितना उधार सरकार मार्केट से लेगी। एक होता है ग्रोस बोरोइंग। ग्रोस बोरोइंग में क्या होता है, net borrowing plus repayment of previous loan, ठीक है। ग्रोस ग्रोस बोरोइंग में क्या होता है, रीपेमेंट्स ऑफ पास्ट लोन, जो आपने पहले के लोन लिए हैं उनका भी तो रीपेमेंट करना है। तो इनमें अगर आप नेट बोरोइंग को जोड़ देंगे तो ये बन जाएगी आपकी ग्रोस बोरोइंग। तो ग्रोस बोरोइंग कितनी है सरकार की, rupees twelve point zero five lakh crore rupees. और गवर्नमेंट ने कहा है कि अभी फ़िलहाल के लिए हम जो है seven point two four lakh crore rupees जो है बोरो करने वाले हैं। फर्स्ट हाफ जो 2021-2022 का जो ये फिस्कल ईयर है, इसका फर्स्ट हाफ जो है इसके लिए हम 7.24 लाख करोड़ रुपीस लेंगे और पूरे साल के लिए हमारी बोरोइंग रहने वाली है 12.05 लाख करोड़ रुपीस। साथ ही ग्रोस बोरोइंग भी मैंने आपको बता दी है। तो ये सभी आंकड़े काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, आगे भी देख लेते हैं। अच्छा, अब गवर्नमेंट जो है मार्केट से पैसा उठाती है तो किसके थ्रू उठाती है, जो इसकी डेटेड सिक्योरिटीज़ और ट्रेजरी बिल्स होते हैं इसके लिए उठाती है। क्यों उठाती है? क्योंकि गवर्नमेंट के पास जो है फिस्कल डिफिसिट होती है। फिस्कल डिफिसिट क्या होता है, जो भी गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर हैं, अगर आप उनमें से जो गवर्नमेंट का रेवेन्यू है उसको आप अगर सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो फिस्कल डिफिसिट जो है आपकी निकल जाती है, ठीक है। इसको as a percentage of GDP के रूप में कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। यानी कि जब गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो और गवर्नमेंट का रेवेन्यू कम हो तो उसमें जो अंतर आता है उसे फिस्कल डिफिसिट कहते हैं। साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी जानना चाहिए कि फिस्कल ईयर 22 के लिए जो बजट में कहा गया है कि फिस्कल डिफिसिट जो है ये जीडीपी की 6.8 परसेंट जो है आंकी गई है, इतनी रहनी चाहिए। जबकि जो प्री जो हमारा पिछला अब जो फिस्कल ईयर हमारा समाप्त हुआ है फिस्कल ईयर 21, इसमें जो है हमारा 9.5 परसेंट रहा था क्या ये फिस्कल डिफिसिट, ठीक ठीक है। तो ये दोनों आंकड़े आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही गवर्नमेंट ने बजट में ये भी कहा है कि हम फिस्कल ईयर 26 के लिए 4 परसेंट जो है आंक रहे हैं कि fiscal deficit government of India की रहने वाली है, ठीक है फ्रेंड्स। तो एक ये आपकी ग्रोस बोरोइंग और एक ये आपका कि ग्रोस बोरोइंग की डेफिनेशन मैंने आपको बता दी, साथ ही कितना टारगेट गवर्नमेंट ने रखा है कि हम इतना लेंगे। साथ ही फ्रेंड्स ये कि जो हमारा फिस्कल ईयर 22 है इसमें जो है फिस्कल डिफिसिट का टारगेट कितना रखा हुआ है और 26 तक के लिए कितना टारगेट यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रखा हुआ है। साथ ही फ्रेंड्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आरबीआई को ये कहा है कि आप जो रिटेल इन्फ्लेशन टारगेट है इसको 4 परसेंट प्लस माइनस टू परसेंट बनाए रखिए, कब तक, 31 मार्च 2026 तक, ठीक है। तो ये भी आपके लिए, ये सभी पॉइंट्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। यूनियन बैंक और निम्नलिखित में से किसने सह ब्रांडेड संपर्क रहित RuPay card uni carbon card launch किया है? तो देखिए यूनी कार्बन कार्ड, तो ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने किसके साथ मिलकर लॉन्च किया है? ये एक कॉन्टैक्टलेस रुपे कार्ड है। तो फ्रेंड्स ये किया है इन्होंने एचपीसीएल के साथ मिलकर।
तो एचपीसीएल यानी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ मिलकर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने यूनी कार्बन कार्ड इसको लॉन्च किया है। देखिए इस तरह के कार्ड क्या होते हैं, जब कोई एक बैंक किसी पेट्रोल कंपनी के साथ इस तरह का कार्ड लॉन्च करता है तो मान लीजिए ये कार्ड लेकर अगर आप हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड से जो है आप यहाँ के पेट्रोल पंप से आप तेल भराएँ और इस कार्ड के थ्रू पेमेंट करें तो आपको कुछ रिवॉर्ड्स या फिर बोनस पॉइंट दिए जाते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात करें तो एम डी एंड सी है किरण राय जी और हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। एनपीसीआई की बात करें तो इसके सी यू एंड एम डी हैं दिलीप अशबे, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। एचपीसीएल का चेयरमैन और एमडी है मुकेश कुमार सुराना और हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये एचपीसीएल है ये ओएनजीसी की सब्सिडरी फर्म है। साथ ही फ्रेंड्स इसी तरह का एक card State Bank of India ने और इंडियन ऑयल इन दोनों ने मिलकर भी लॉन्च किया था। State Bank of India and Indian Oil launch a co branded contactless RuPay debit card. तो ये जनवरी 2021 का करंट अफेयर है, तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारतीय रिजर्व बैंक ने किस तारीख तक आवर्ती ऑनलाइन लेन देन प्रसंस्करण के लिए समय सीमा बढ़ाई है? इंग्लिश में देख लेते हैं। Reserve Bank of India extended the timeline for processing recurring online transactions by which date. Options आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, सितंबर 30 2021। समझेंगे इसका मतलब। फ्रेंड्स आप में से कई एस्पिरेंट्स कमेंट में ये कहते हैं कि आप जो है इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ा कीजिए। तो फ्रेंड्स पहले हम इंग्लिश में ही पढ़ा करते थे, फिर कुछ एस्पिरेंट्स कहने लगे कि हिंदी में क्वेश्चन पढ़िए। तो फ्रेंड्स ये हम लोगों के लिए एक डायलमा हो जाता है कि किस में पढ़ा जाए। तो फ्रेंड्स अगर हम हिंदी में पढ़ते हैं, देखिए इंग्लिश में तो लिखा हुआ ही है, है ना, तो देखिए थोड़ा एक्स्ट्रा प्रयास तो आपको भी अपनी ओर से लगाना होगा। वीडियो को पॉज कर लीजिए, इंग्लिश में पढ़ लीजिए, ठीक है। अगर आपको हिंदी में दिक्कत है तो इंग्लिश में पढ़ लीजिए और एक्सप्लेनेशन भी आपको हिंदी में, इंग्लिश में दी गई है, ठीक है। तो एक तरह से आप अपने आप से भी एक्स्ट्रा अगर आप एफर्ट लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। और जो भी हम एक्सप्लेन करते हैं वही लिखा रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो इंग्लिश मीडियम वालों को मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए क्योंकि दोनों का यहाँ पर ध्यान रखा जाता है। अच्छा, अब बात करते हैं इस क्वेश्चन की। देखिए, Reserve Bank of India extended the timeline for processing recurring online transactions by six month to September thirty twenty twenty one. देखिए फ्रेंड्स, ये क्या, इसका क्या मतलब है रिकरिंग ट्रांजैक्शंस। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है ना, जब आप मान लीजिए पेटीएम से आपने कोई बिजली का बिल आपने जो है भुगतान किया, तो वहाँ पर फिर पेटीएम आपको कहता है कि आगे आने वाले बिल, बिल्स अगर आप भरना चाहते हैं तो ऑटोमेटिक मोड पर उसको कर दीजिए, यानी कि अपने आप जैसे ही बिल वहाँ पर रजिस्टर होगा और आपका जो है बिल कट जाएगा, ठीक है। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक वे आपके अकाउंट से वो बिल जो है उसका भुगतान कर देंगे। तो आरबीआई ने कहा है कि अब इस तरह से नहीं होना चाहिए। अब जो है इस तरह का अगर बिल कोई होगा तो एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन ये अप्लाई करना होगा जो भी इस तरह की ऐप्स हैं, ठीक है, उनको। तो इसमें क्या होगा कि अब इस तरह से नहीं होगा कि रिकरिंग ट्रांजैक्शंस, इसका मतलब मैंने आपको बता दिया कि ऑटोमेटिक ही अपने आप बिल कट रहा है। मान लीजिए आपने, आप जो है कुछ फ्लावर्स अपने घर में लगाना चाहते हैं, ठीक है, और आपने किसी कंपनी को कहा है कि भाई तुम हर हफ्ते हमारे यहाँ पर फ्लावर्स दे देना और जो है ऑटोमेटिक पेमेंट होती रहेगी, ठीक है, वो अपने आप आपकी उससे पेमेंट जो है कटती रहेगी, ठीक है। तो अब इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी। अब क्या होगा कि जो भी, जो भी सर्विस प्रोवाइडर है वो आपको एक कोड भेजेगा, ठीक है, एक ओटीपी टाइप का हो सकता है। जब उसको आप उस वो ओटीपी जब वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद तब वो पेमेंट हो पाएगी, ठीक है। तो यानी कि आपको इन्वॉल्व किया गया है, जब भी पेमेंट होगी आपको इन्वॉल्व होना ही होगा। तो आरबीआई ने जो है ये निर्देश दिए थे। तो आरबीआई चाहती थी कि 31 मार्च 2021 तक सभी चीज़ों में ये अप्लाई हो जाए, ठीक है, जितने भी सर्विस प्रोवाइडर हैं ये इसको अप्लाई कर दें, लेकिन ये इसमें जो है फेल हो गई, इन्होंने नहीं कर पाए। तो अब आरबीआई ने जो है 30 सितंबर 2021 तक इस सर्विस को बढ़ा दिया है कि आप इतनी तारीख तक अब इसको जो है इसके साथ कंप्लाई कर लीजिए। साथ ही फ्रेंड्स हाल, हाल ही में आरबीआई ने क्या किया था कि जो ये रिकरिंग ट्रांजैक्शंस हैं तो इसकी लिमिट भी बढ़ा दी थी, दो हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये बढ़ा दी गई थी 1 जनवरी 2021 को। यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए। RBI enhanced a limit for contactless card transactions and e-mandates for recurring transactions through cards from rupees two thousand to rupees five thousand. Vinoba Seva Pratishthan के सहयोग से आयुष मंत्रालय ने आयुर्वेद पर्व किस शहर में आयोजित किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, भुवनेश्वर में। तो फ्रेंड्स भुवनेश्वर में ये आयुर्वेद पर्व इसको जो है होस्ट किया गया है किसके द्वारा? विनोबा सेवा प्रतिष्ठान और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के द्वारा। साथ ही फ्रेंड्स मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आयुष का मतलब होता है Ayurveda, yoga and naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. साथ ही फ्रेंड्स कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं हमारे भारत में जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष से जुड़े हुए हैं। देख लेते हैं, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ होम्योपैथी ये कोलकाता में है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ सिद्धा ये चेन्नई में है, All India Institute of Ayurveda ये दिल्ली में है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा ये जयपुर में है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ नेचुरोपैथी ये पुणे में है, National Institute of Unani Medicine ये बेंगलुरु में है, North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy ये शिलोंग में है। साथ ही National Ayurveda Research Institute of for Panchakarma ये चेरुथुरुती केरला में है। तो फ्रेंड्स यहाँ से भी क्वेश्चन एक बन जाता है, इन सभी को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन लीड जीरो कार्बन प्रमाणन प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला होटल बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B, ITC Windsor Bengaluru. तो फ्रेंड्स आईटीसी विंडसर बेंगलुरु ये पहला होटल बन गया है पूरे विश्व का जिसने कि लीड जीरो कार्बन सर्टिफिकेशन प्राप्त किया है। ठीक है, और किसके द्वारा दिया गया है? यूएसजीबीसी यानी United States Green Building Council के द्वारा। तो किस लिए दिया गया है? देखिए जो आईटीसी विंडसर है तो यहाँ पर जो है विंड टर्बी विंड टर्बाइन जनरेटर के थ्रू ये जो है अपनी पावर इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर जो भी पावर सप्लाई है ये विंड टर्बाइन जनरेटर के द्वारा प्रोवाइड कराई जा रही है। साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी जानना चाहिए लीड, इसकी फुल फॉर्म होती है leadership in energy and environmental design. कई सारे एग्जाम में पूछी जा चुकी है इसकी फुल फॉर्म, तो इसको आप जो है ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा। तो ये जो है ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग सिस्टम है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किस भारतीय अमेरिकी को डीसी डिस्ट्रिक्ट न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नामित किया है? ठीक है, the US President Joe Biden nominated which Indian American as जज of DC district court? Options आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, Rupa Ranga Puttagunta. I hope मैंने सही प्रोनाउंस किया है। अच्छा, तो इनको जो है नियुक्त किया गया है, इतना ही जानना काफ़ी रहेगा। अच्छा, साथ ही में आप ये भी जान लीजिए कि हाल ही में डॉक्टर विवेक मूर्ति इनको जो है सर्जन जनरल भी बनाया गया है। ठीक है, यूएस में जो बाइडन के सर्जन जनरल के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है, विवेक मूर्ति। विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस 2021 किस दिन मनाया जाता है या किस दिन मनाया गया है? तो ये मनाया गया है फ्रेंड्स 2 अप्रैल को, और इसका थीम रहा है इस साल inclusion in the work place, challenges and opportunities in a post pandemic world. देखिए जो ये ऑटिज्म है ये एक तरह की इस तरह की कंडीशन है जिसमें बच्चों का दिमाग ठीक तरह से जो है डेवलप नहीं हो पाता है। तो इसमें जो बच्चे हैं ये दूसरों से आई कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं, आवाज़ सुनने के बाद भी रिएक्ट नहीं करते हैं, भाषा सीखने समझने में इन्हें दिक्कत होती है। ठीक है, तो ये सभी लक्षण होते हैं इसके। आगे बढ़ते हैं। नीलम साहनी को किस राज्य का नया राज्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश की जो है इनको स्टेट इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त की गई है। अच्छा, तो इसके लिए जो आंध्र प्रदेश के सीएम हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, इन्होंने जो है आंध्र प्रदेश के गवर्नर विश्वभूषण हरिचंदन को जो है इनका नाम रिकमेंड किया था और गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने और जो गवर्नर हैं इन्होंने भी इसमें अपना एसेंट दे दिया था, अपनी मंजूरी दे दी थी।
साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी जानना चाहिए, अगर हम आंध्र प्रदेश से जुड़े हाल ही करंट अफेयर्स की बात करें तो यहाँ के जो सीएम हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, इन्होंने हाल ही में कुर्नूल एयरपोर्ट इसका उद्घाटन किया है और इसका नाम इन्होंने उय्यलवाड़ा नरसिम्हा रेड्डी के नाम पर किया है। साथ ही फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश ने इंडिया की पहली गवर्नमेंट रन एम्बुलेंस नेटवर्क जो कि एनिमल्स के लिए रहेगी इसको लॉन्च किया है और आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती। बच्चों की लेखिका बेवर्ली एटली क्लीरी जो कि अमेरिकन है, इनका हाल ही में निधन हो गया। निम्नलिखित में से कौन सी बच्चों की किताब उन्होंने नहीं लिखी है? तो फ्रेंड्स देखिए जिस तरह से यहाँ पर हम, अ, उनको रस्किन बॉन्ड को मानते हैं ना, बच्चों के राइटर, जिस तरह से वे फेमस हैं, इसी तरह से फ्रेंड्स ये भी जो है विश्व में, अ, चिल्ड्रंस, अ, से रिलेटेड बुक्स लिखने में काफ़ी फेमस हैं। तो इनकी जो है हाल ही में निधन हो गया है। तो हमें बताना है कि इनकी इनमें से कौन सी बुक नहीं है। ठीक है, तो फ्रेंड्स जो ये पहले वाली है शार्लोट्स वेब, ये जो है इनकी बुक नहीं है, बाकी की तीन इनकी बुक हैं। ठीक है, तो बेसिकली क्वेश्चन इसी तरह से बन सकता है कि जो ये, जो आपकी ये बेवर्ली एटली क्लीरी हैं, ठीक है, ये कौन थी? तो ये अमेरिकन ऑथर थी। आगे बढ़ते हैं तो फ्रेंड्स अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Mount Merapi volcano is in which country? Indonesia. Mission Begin Again is related to which state? Maharashtra. Who has been named as Delhi Capitals skipper in IPL 2021? Rishabh Pant. Which state police launched a QR code complaint system for women's safety? Telangana. Global Partnership on Artificial Intelligence was launched in which year? June 2020. अब देखते हैं फ्रेंड्स आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। और इससे पहले फ्रेंड्स अगर आपको हमारा करंट अफेयर्स अच्छा लगता है, हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो वीडियो को आप लाइक जरूर किया कीजिए और जिस भी ग्रुप में आप जुड़े हो फ्रेंड्स वहाँ पर हमारी वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। Who is the CM of Tripura? Who gave the idea of Sapta Kranti? Bandhavgarh National Park is in which state? Which country has recently announced a ban on British individuals and institutions? Reserve Bank of India and which Indian state celebrates their foundation day on 1st of April? तो फ्रेंड्स इन पांचों क्वेश्चन के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कराने हैं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें ज़रूर से बताया करें। साथ ही फ्रेंड जो भी हमारे पीडीएफ सब्सक्राइबर हैं तो अब डेली पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जा रही है, तो आप जो है अपने फोल्डर में देख सकते हैं। और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.